नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ रवि कौशल और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक। आगामी 5 अप्रैल को दिल्ली के ramleela maidan में देश भर से हजारों की संख्या में किसान, मजदूर और इंडस्ट्रियल लेबर जुट रही है अपने अलग अलग सवालों को लेकर। उसमें MSP का सवाल है, न्यूनतम मजदूरी का सवाल है, खेतिहर मजदूर नरेगा में ज़्यादा काम मांग रहे हैं। इसी क्रम में हम अलग अलग राज्यों के किसान नेताओं, खेत मजदूर संगठनों के नेताओं से बात कर रहे हैं। आज हमारे साथ बात करने के लिए हैं अवधेश कुमार जी। अवधेश जी बिहार किसान सभा के उपाध्यक्ष हैं और वो हम हमें आज बताएंगे कि बिहार में किसानों, मजदूरों और खेतिहर मजदूरों के क्या हालात हैं और वो क्यों इतनी बड़ी संख्या में आ रहे हैं दिल्ली में अपनी बात सुनाने के लिए। अवधेश जी, आपसे अगर मैं बातचीत की शुरुआत करूं, है ना, मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि किसान जो है इतनी बड़ी संख्या में दिल्ली आ रहे हैं, वो क्यों आ रहे हैं? मैं ये सवाल आपसे जानबूझकर इसलिए पूछ रहा हूँ क्योंकि जब भी खेती किसानी की बात होती है तो हमें अक्सर जो है बीजेपी कांग्रेस का जो सवाल है उसमें उलझा दिया जाता है। अगर मैं आपसे स्पष्ट शब्दों में कहूँ कि क्या कारण है जिनकी वजह से किसानों को दिल्ली आना पड़ रहा है?
देखिए, किसानों के सामने गंभीर समस्याएं हैं और उन समस्याओं का हल नहीं हो रहा।
हम्म। हम्म।
हम सब लोग जानते हैं किसान की जो खेती है वो खेती अलाभकारी हो गई है, लागत खर्च बहुत बढ़ गया और उनको जो मुनाफा मिलना चाहिए, कोई भी व्यक्ति जो मेहनत करता है मुनाफा चाहता है, लेकिन मुनाफा तो छोड़िए, लागत मूल्य भी उसे रिटर्न नहीं होते, बल्कि घाटे में।
हम्म।
अभी अब तत्काल देखिए आलू अच्छा उत्पादन हुआ बिहार में, यूपी में और भी दूसरे राज्यों में, लेकिन दो रुपये तीन रुपये किलो भी आलू नहीं बिक पा रही है।
हम्म।
कोल्ड स्टोरेज में जगह नहीं है, कोल्ड स्टोरेज ने किराया बढ़ा दिया, काफ़ी परेशानी में।
हम्म।
और अभी बेमौसम बारिश हो गई, ओला का प्रभाव पड़ गया, खेती की तबाही हो गई है। तो किसान अब खेती नहीं करना चाहते।
हम्म।
अगर उनको कोई वैकल्पिक रोजगार मिल जाए जिंदा रहने के लिए तो खेती छोड़ देना चाहते।
हम्म।
स्वामीनाथन कृषि आयोग की रिपोर्ट में भी इस बात को दर्ज किया गया और किसानों की आत्महत्याएं बढ़ती जा रही हैं और अब तो रोज़ कमाने खाने वाले लोग भी आत्महत्या करने के लिए मजबूर हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए बड़ी संख्या में किसान आ रहे हैं पूरे देश से और बिहार से खास तौर से आएंगे ही, क्योंकि कृषि मजदूर उनको भी कोई काम नहीं मिल पा रहा खेती में और पलायन कर रहे हैं।
हम्म। हम्म।
आपने देखा जिस टाइम में कोरोना का प्रभाव, उस वक्त में कितने पलायन हुए, लेकिन उसके बाद उनकी समस्याएं और ज़्यादा गंभीर हो गई और वो प्रायः ग्रामीण गरीब हैं, ग्रामीण खेत मजदूर हैं और उनको रोजगार नहीं मिल पा रहा।
हम्म।
तो कुल मिला के अगर आप देखिए तो कृषि क्षेत्र जो है वो बिल्कुल संकट में है, घाटे में है और किसान दरिद्र होते जा रहे हैं।
हम्म।
उनके सामने खाने की समस्याएं, महंगाई चरम पर पहुंच गई, ये अलग से प्रभावित कर रहा है।
हम्म।
हर चीज़ उनके संकट सामने आ रहे हैं।
अगर मैं आपसे मोटा मोटी पूछूं कि एक किसान को एक एकड़ की खेती में कितना उसका खर्चा है और कितना मैं ये कहूँ कि वो बचा पा रहा है, तो आप क्या कहेंगे?
देखिए, पहली बात है बचा पाने का तो कोई प्रश्न ही नहीं है, कोई बचने का सवाल नहीं।
हम्म।
अब अलग अलग खेती है, मक्के की खेती, गेहूं की खेती, धान की खेती, आलू की खेती, प्याज की खेती, या यूँ कहिए तो नकदी जो है, तो अलग अलग खेती जो है उसमें अलग अलग खर्च आते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
और जब खर्च में खास तौर से किसान अपना जो मेहनत करते हैं, खास तौर से गरीब किसान, मझौले किसान, पूरा परिवार उसमें मेहनत करते हैं और वो अपनी मजदूरी नहीं जोड़ते हैं।
हम्म।
अगर वो दूसरे के खेत में काम करें या कहीं दूसरे क्षेत्र में कोई भी काम करे तो उन्हें 400, 300, 200 रुपया तो डेली मजदूरी मिलेगी।
हम्म।
वो अपना मजदूरी नहीं जोड़ते।
हम्म।
बावजूद सिर्फ खाद का जोड़ दीजिए। अभी हम गए थे अररिया जिला, वहाँ बड़ा अच्छा मक्के की खेती होती है।
हम्म।
हमने पूछा किसानों से, एक बीघा खेती में लागत खर्च 3 बार उनको ट्रैक्टर से जुताई करना पड़ता है, उसके बाद उनको पानी सिंचाई करना पड़ता है, फिर डीएपी खाद की कीमत बढ़ गई, यूरिया खाद की कीमत बढ़ गई, कीटनाशक की कीमत बढ़ गई।
हम्म। हम्म।
ये सब करते करते तकरीबन 25 से तीस हज़ार रुपया खर्च आता है।
हम्म।
लेकिन जो आम किसान है, मझौले किसान, गरीब किसान, उनके पास उतने रुपये होते नहीं।
हम्म।
आम तौर पे वो गांव के महाजनों से कर्जा लेते हैं और उनका कहना था कि कम से कम 10 रुपये सैकड़ा के हिसाब से हमें मिलता है।
हम्म। हम्म।
अगर मान लीजिए हम आधा ही कर दे, 5 ही रुपया कर दे, 6 महीने मक्का की खेती होने में लगता है तो कम से कम 7,500 रुपया इंटरेस्ट हो जाएगा।
हम्म।
अगर वो इंटरेस्ट जोड़ दीजिए तो खेती 35,000 40,000 पे पहुंच जाता है।
हम्म।
और जो पूरा परिवार खेती में लगा रहा था वो अपना मजदूरी जोड़ दे और फिर कागज़ पर हिसाब किताब करे तो फ्रस्ट्रेशन, आत्महत्या, सुसाइड, लेकिन उनके पास कोई काम ही नहीं है, इसलिए मजबूरी में वो अपना खेती में लगे रहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसीलिए आज खेती में कोई फायदा ही नहीं रह गया है, न कोई मुनाफा है, कोई मार्केट भी नहीं है ना।
हम्म।
बिहार के किसान कहाँ बेचेंगे?
हम्म।
अभी मकई पैदा होगा तो 1000-1200 रुपये उसको बेचना पड़ेगा। जिस तरह से आलू की कीमत नहीं मिल रहा है, अभी टमाटर लोगों ने फेंका, तो मार्केट भी नहीं है।
हम्म। हम्म।
और इसीलिए तो डिमांड है ना, जो न्यूनतम समर्थन मूल्य MSP को कानून का दर्जा दो, और ये पूरे देश के किसानों के लिए अहम है और बिहार के किसानों के लिए और भी ज़्यादा ज़रूरत है इस बात की, क्योंकि बिहार में मंडी खत्म हो गई, नीतीश जी के राजपाट में।
हम्म। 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 हम्म।
अभी हम लोगों का भी ये मुद्दा है, फिर से बहाल कीजिए।
हम्म।
तो जब तक मार्केट नहीं मिलेगा, उसकी सही कीमत नहीं मिलेगी, समय पर खरीद नहीं होगा, कोई रख रखाव का भी इंतजाम नहीं है।
हम्म।
जो फल पैदा होते हैं, जो सब्जी पैदा होती है, अगर उसके लिए कोई रख रखाव का इंतजाम हो, हर जगह कोल्ड स्टोरेज हो और कृषि पर आधारित अगर उद्योग स्थापित किया जाए, वही मक्का लेकर के फ्लैग बनाते हैं, हैं?
हम्म। हम्म।
वही आलू दो रुपये किलो चला जाता है और चिप्स बन जाता है, उसका क्या रेट होता है, वही टमाटर उसका ये बन जाता है।
हम्म।
तो हमारा कहने का मतलब है, अगर कृषि आधारित उद्योग बड़े पैमाने पर स्थापित किया जाए तो रोजगार भी मिलेगा, मार्केट भी विकास होगा और उससे ग्रामीण गरीबों की क्रय शक्ति भी बढ़ सकती है। लेकिन सरकार का इस दिशा में कोई ध्यान ही नहीं है।
हम्म।
खेती पूरी तरह से उपेक्षित है, कोई सरकार के पास इसका एजेंडा ही नहीं है प्रगति।
हम्म। तो अवधेश जी, मैं ये कहूँ कि ये आप जो तीनों संगठन हैं, चाहे आपका संगठन है, खेत मजदूर यूनियन है या फिर सी I T U है, ये आप लोग जो है बड़ी संख्या में जो है किसानों के पास गए। तो इस कैंपेन को किस तरीके से आपने डिजाइन किया और चुनौतियाँ क्या थी कि जब आप कह रहे हैं कि आप, आप हज़ारों गांव जाएंगे या हज़ारों let's say लोगों को रीच आउट करेंगे?
देखिए देखिए, हमारे साथियों ने बहुत मेहनत किया है और यह पाँच अप्रैल का जो मजदूर किसान संघर्ष रैली है, इसके प्रति उत्साह का वातावरण है।
हम्म। हम्म।
और हम गए, हम खुद, मैं भी कई गांव में, कई ग्रामीण इलाकों में मैंने भ्रमण किया है। लोग सुनते हैं और सरकार के खिलाफ एक आक्रोश, एक असंतोष उभरता हुआ दिखाई पड़ता है। इसके पीछे से जो रीज़न है वो ये है कि अब लोग ये समझने लगे हैं कि जो मोदी कोई भी एक भी काम अच्छा नहीं कर रहा, क्योंकि कोई भी सरकार जो कहती है हम विकास कर रहे हैं, हम डेवलपमेंट कर रहे हैं, तो उसका पैमाना क्या होगा?
हम्म। हम्म।
पैमाना तो यही होगा ना, जो मेहनत करने वाले लोग हैं उनको काम मिल रहा है कि नहीं, उनको रोटी मिल रही है कि नहीं, उनको रहने का घर इंतजाम हो रहा है कि नहीं, स्वास्थ्य के लिए कोई इंतजाम है कि नहीं, ये है मुख्य पैमाना।
हम्म।
और अगर इस पैमाने पर अगर देखिए तो अब लोग महसूस करने लगे हैं जो ये पूरी तरह से कारपोरेट के पक्ष में हैं और ग्रामीण गरीब, खेत मजदूर, किसान मजदूर इसके लिए कुछ भी ये करने वाले नहीं हैं।
तो चुनौतियां क्या रही हैं आप लोगों की? मतलब क्योंकि मैं कहूँ कि आप लोग तो समृद्ध संगठन तो है नहीं।
चुनौती तो सबसे बड़ा है अभी जो नफरत की राजनीति को बढ़ाया जा रहा है, फूट डालो राज करो।
हम्म। हम्म। कल ही हमने जो है हिंसा देखी है बिहार में।
हम आपने देखा जो वो नालंदा जिला के बिहार शरीफ में सासाराम में हुआ है, और ये रामनवमी ठीक है, किसी को तो रोक नहीं है ना, लेकिन अब जिस तरीके से उसको कॉमनल रूप दिया जा रहा, सांप्रदायिक रूप दिया जा रहा, ये बड़ा खतरनाक।
हम्म।
और इसके पीछे एक ही रीज़न है कि आप लोगों को रोज़गार नहीं दे रहे हैं, खेती अलाभकारी हो गई, आप मार्केट नहीं दे रहे हैं खेती करने वालों के लिए, महंगाई पे रोक नहीं लगा रहे हैं, पढ़े लिखे नौजवान हैं उनको आप रोज़गार नहीं दे रहे हैं, पद रिक्त है बहाल नहीं कर रहे हैं, भ्रष्टाचार और आप चुप्पी साधे हुए हैं, आप जांच कराने के लिए तैयार नहीं, पार्लियामेंट में लोग, विपक्ष के लोग आप डिमांड कर रहे हैं, इससे लोगों में ये बात जा रही है ना।
हम्म।
तो ये जो 2024 का जो चुनाव है, उस चुनाव को देखते हुए सिर्फ और सिर्फ धर्म को कैसे राजनीति से जोड़े और जो उनका सांप्रदायिक एजेंडा है उस आधार पे जो ध्रुवीकरण, इस दिशा में ये बढ़ना चाहिए।
हम्म।
ये एक बड़ी चुनौती है और ये विचारधारा की बात है।
हम्म।
और जब तक देश में डेमोक्रेसी नहीं रहेगी, सेकुलरिज्म नहीं रहेगा, हमारा देश इतना महान है, संविधान नहीं बचेगी, तो ये सबसे बड़ी चुनौती है, ये प्रमुख चुनौती है।
हम्म। तो अ, मैं ये कहूँ कि आपने मोदी सरकार की बात की और मोदी जो है प्रधानमंत्री मोदी कहीं पे भी जा रहे हैं तो आमतौर पे दो योजनाओं की बात करते हैं, फसल बीमा योजना और किसान सम्मान निधि योजना है। और इनकी बात करते हैं, उसमें कहते हैं कि हमने जो है किसानों को बहुत लाभ पहुंचाया है। आपका, आपके राज्य का जो अनुभव है इन दोनों योजनाओं को लेकर वो किस तरीके का है?
देखिए, बिल्कुल ये सब कागज़ पर है, ये सब प्रचार का हथकंडा है, सरजमी पर ये कहीं दिखाई नहीं पड़ता है।
हाँ। हम्म।
जो सम्मान किसान योजना की बात किसको मिला, ये पहली बात है।
हम्म।
दूसरी बात है जो कि जहाँ तक बिहार में शुरू में जो पहली बार जो मिला था उसमें से हमें लगता है कि करीब एक लाख से ज़्यादा छटनी हो गया। अब कह रहा है कि जो त्रुटि था, कागज़ पत्तर में त्रुटि था, ये सब चीज़ बैंक अकाउंट में त्रुटि था, और किसान कहते हैं जो मिल जो रहा था वो बंद हो गया, नए को तो मिल नहीं रहा, और उससे ये समस्या का सीधा समाधान होने वाला नहीं है। अब ये वो तो एक बात है। दूसरी बात हम ये कह रहे हैं कि जो योजनाएं ये ये सब योजनाओं का प्रचार सिर्फ है, जो हम ये योजना चला करके किसानों को, गरीबों को फायदा पहुंचा रहे हैं, लेकिन सरजमी पर यह दिखाई नहीं पड़ता।
हम्म।
सच्चाई है, अगर ये बात होती ईमानदारी से तो पाँच किलो अनाज आप जो मिल रहा था खाद्य सुरक्षा के तहत, दो रुपये किलो गेहूँ, तीन रुपये किलो चावल, आप क्यों बंद कर दिए?
हम्म।
इसका क्या जवाब है? ठीक है, पाँच किलो आप दे रहे हैं निःशुल्क, फ्री में दे रहे हैं, पाँच किलो भी तो कंटिन्यू होना चाहिए ना। अब वो पाँच किलो अनाज कोई मार्केट से जाके खरीदता है तो कम से कम डेढ़ सौ से एक सौ साठ रुपये लगते हैं, और पहले चौदह पंद्रह रुपये में मिल जाते थे पाँच किलो।
हम्म। हम्म।
तो आप लोगों को राहत दे रहे हैं योजना बना के कि आप गला काट रहे हैं, ये भ्रम में डालते हैं, ये ठगते हैं, ये गुमराह करते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन अब इनके जो पर्दे थे ना, वो पर्दे उठ रहे हैं, तो इसलिए वो कोई योजना का सरजमी पे कोई फ़ायदा दिखाई नहीं पड़ता है।
हम्म।
सामाजिक सुरक्षा पेंशन अभी भी बिहार में चार सौ रुपये मिलता है, आप इसको बढ़ा सकते हैं।
हम्म।
हम लोग तो ये डिमांड कर रहे हैं ना, दस हज़ार रुपया मिलना चाहिए, और हमारे राज्य में तो चार सौ रुपये मिलते हैं।
हम्म। हम्म।
तो प्रधानमंत्री जो मोदी जी कहते हैं, हाँ वही कह रहा हूँ, तेरह रुपये रोज, दो कप चाय भी नहीं हो सकता बूढ़ा बूढ़ी को, और क्या हो सकता है।
तेरह रुपए रोज। हम्म। हम्म।
तो ये पूरी तरह जन वितरण भी हम अभी आपको कहते हैं, अगर 2024 में फिर रिटर्न हो पाए तो इनका पूरा ये जो है ना एक योजना है कि जन वितरण को भी कैसे हम खत्म कर दें।
हम्म। तो अ, अवधेश जी मैं ये कहूँ कि अ, इस रैली में हम ये भी देख रहे हैं कि अ, मतलब खेतीहर मजदूर जो हैं, जो खेत में काम करने वाला मजदूर है, वो भी बड़ी संख्या में आ रहा है। और अभी अभी अ, हम ये कहें कि दो तीन दिन पहले इस जो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है उसने नरेगा के अपने रेट्स अनाउंस किए हैं। वो बिहार के लिए दो सौ तेईस रुपये प्रतिदिन का उन्होंने अनाउंस किया है। अ, हमने देखा कि लॉकडाउन के दौर में ना ये जो नरेगा जो जैसी जो स्कीम थी उसने मजदूरों को काफ़ी राहत दी। अभी का मतलब अ, क्या अनुभव है आप आप लोगों को?
देखिए नरेगा हमारा तो अनुभव है कि मिलता अगर लोगों को तो एक हद तक कम से कम रोटी दाल चल सकता था, वो मिल नहीं रहा, बहुत ही कम दिन मिले भी।
हम्म।
और अभी जो आवंटन इन्होंने कम किया है उसके चलते संकट और गहरा हो जाएगा। अभी बिहार सरकार ने बताया है कि नरेगा में भी जो इनको केंद्र सरकार से रुपया मिलना चाहिए समय पर, वो नहीं मिल पा रहा, जिसके चलते नरेगा के बड़ी संख्या में जो मजदूर हैं उनकी मजदूरी समय पर भुगतान नहीं हो पाता। ये एक बड़ा संकट। दूसरी बात है कि 216 रुपया में कौन काम करेगा और उससे क्या होने वाला है?
हम्म। दो सौ अट्ठाईस रुपये।
दो सौ अट्ठाईस रुपये। इसलिए तो हम लोग कहते हैं मिनिमम छः सौ रुपया दो।
हम्म।
ये क्यों नहीं करते? ये तो केंद्र सरकार कर सकती है।
हम्म।
तो इसीलिए ये इसके साथ साथ जो ये जो है ये संविदा पर जो बहाल लोग हैं, ज़्यादातर ग्रामीण गरीब है, महिलाएं हैं, आंगनबाड़ी में है, आशा वर्कर है, आपको मिड डे मील वर्कर है, बहुत ही बहुत ही दयनीय हालत है।
हम्म। हम्म।
आप उनको क्यों नहीं छब्बीस सौ रुपये प्रति माह गारंटी करते हैं, वेतनमान गारंटी करते हैं, उनको सरकारी सेवक क्यों नहीं आप घोषित करते हैं? तो कुल मिला के अगर आप देखें तो स्थिति बहुत ही विकराल है।
हम्म।
मेहनत करने वालों किसी भी क्षेत्र में काम करता हो उसकी स्थिति बहुत ही दयनीय है, भयावह है।
हम्म।
और कमर तोड़ महंगाई और बेरोजगारी ने उनको जिंदा कैसे रहेंगे इसके सामने एक बड़ा प्रश्न खड़ा कर दिया है। और यही वजह है, अब खेत के मजदूर तो खेतों में भी तब काम सीमित हो गया, अब मशीनों से काम होते हैं।
हम्म।
पहले बैल से हल लेके लोग जोतते थे, अब ट्रैक्टर जोतता है।
कटाई का काम मशीन से होता है। पहले आप बिहार दौनी होता था, अब वो भी मशीन से होता है।
हम्म।
तो जो काम ज़्यादा मिल पाते थे खेती में, वो भी काम घट गया। प्राकृतिक आपदा, ये हर वर्ष कभी सूखा, कभी बाढ़, कभी असामयिक जो है वर्षा हो जाती है, तो इसके चलते तो ज़्यादातर ग्रामीण गरीब जो पहले खेत मजदूर थे, वो भी थोड़ा बहुत जो काम मिलता है बचे समय में वो पलायन कर जाते हैं।
हम्म। हम्म।
बिहार के खेत मजदूर ग्रामीण गरीब के सामने बड़ा समस्या है, और जब पलायन करते हैं तो बाहर की क्या ज़िंदगी वो जीते हैं, लेकिन उनके सामने कोई दूसरा उपाय नहीं है।
हम्म।
और कहीं भी बाहर जाते हैं तो उनको 600-700 रुपया मजदूरी मिल जाती है।
हम्म।
केरल की आज बहुत वो तारीफ करते हैं, खुश होके आते हैं, वहाँ अच्छी मजदूरी है, वहाँ हर तरह के सहूलियत मिलते हैं, वो उत्साहित होते हैं केरला में जाके। और केरल सहित पूरे देश भर में बिहार के मजदूर आपको मिल जाएंगे, लेकिन वहाँ क्या काम नहीं मिल सकता? तो नरेगा को अगर सही तरीके से लागू किया जाए और उसको विस्तार किया जाए, शहर तक में भी कोई योजना चलाई जाए और 600 रुपया मजदूरी दिया जाए, तो शहरी और ग्रामीण गरीबों को एक हद तक एक सहूलियत हो सकता है, जॉब मिल सकता है और रोटी दाल का इंतजाम हो सकता है। लेकिन इस मामले में केंद्र सरकार पूरी तरह से विफल है और इसलिए बड़ा एक आक्रोश हमें दिखाई पड़ता है मजदूरों में, खेतिहर मजदूरों में, ग्रामीण मजदूरों में। इस सवाल को भी वो इस रैली के साथ वो जोड़ रहे हैं। और एक और प्रश्न है, उनके साथ वास भूमि नहीं है, वास भूमि का सवाल। और आपने देखा पिछले दिनों किस तरीके से इन्होंने उस पर हमला किया, बुलडोज़र, तो बड़ा आतंक हुआ वहाँ पे। जो लोग जहाँ बसे हुए हैं, अब बाढ़ से जो लोग विस्थापित हो जाते हैं कहाँ बसेंगे? सरकार का काम है उनको पुनर्वास देना, उनको फिर से विस्था-, विस्थापित लोगों की समस्या को हल करना। तो वो लड़के झगड़ के जैसे भी हो जिंदा रहना है उनको, तो कहीं कहीं वो बस जाते हैं। और ज़्यादातर जो सरकारी ज़मीन है, सीलिंग से फाजुल ज़मीन है, भूदान की ज़मीन है, उन ज़मीनों पर उन्होंने घर बनाया, लेकिन उन्हें आप बासगीत कर्चा पर्चा नहीं देते। और अभी संकट है कि जिनको कागज़ है उन्हें भी नोटिस दिया जा रहा है, सौंदर्यीकरण के नाम पे नोटिस दिया जा रहा है। जल जीवन हरियाली के पोखर पे आप बिहार जाएंगे तो ज़्यादातर मुसहर, जिसको महादलित कहते हैं, उसमें सबसे नीचे पायदान पर है, तो उनको ज़्यादा बसे हुए हैं, उन सबको नोटिस दिया जाता है। तो वास भूमि का सवाल महत्वपूर्ण सवाल है और बुलडोज़र की राजनीति तो नहीं चलेगी। इसके लिए प्रतिरोध हो रहा है और जहां प्रतिरोध हो रहा है सरकार को पीछे हटने के लिए मजबूर होना पड़ रहा है। लेकिन बिहार और देश के साथ के जो भूमिहीन लोग हैं, जिनके पास वास भूमि नहीं है, उनके लिए बड़ा ये प्रश्न बना हुआ। बिहार में तो आदिवासियों की बहुत बड़ी आबादी नहीं है, लेकिन झारखंड में तो बड़ी आबादी है और बॉर्डर हमारा पूर्णिया, किशनगंज, अररिया, आपको जो है कटिहार, इन सब ज़िलों में है। अब जिस तरीके से उधर वन अधिकार कानून था, अब उसको भी कमज़ोर किया गया। मैं पिछले दिनों झारखंड गया था, वहाँ बहुत जो है वो असंतोष है, बहुत लोगों में भय है आदिवासियों में, उन्हें खदेड़ा जा रहा है।
हम्म। और इसी कारण से वो दिल्ली आ रहे हैं।
दिल्ली आ रहे हैं, जो जल जंगल जमीन पर उनका परंपरागत अधिकार था, आज कारपोरेट को हवाले कर रहे हैं और उन्हें आप खदेड़ रहे हैं, तो क्या हो, जिंदा रहने के लिए तो उनको संघर्ष के अलावे उनके पास तो कोई हथियार नहीं बचता है।
हम्म। हम्म।
तो इसलिए लाल झंडा से आज बड़े पैमाने पे आकर्षित हो रहे हैं और लाल झंडा थाम के दिल्ली कुछ करने की तैयारी कर रहे हैं।
शुक्रिया अवधेश जी बातचीत करने के लिए। तो ये थे अवधेश कुमार। बाकी खबरों के लिए जुड़े रहिए न्यूज़ क्लिक के साथ।